Prelims is over now and it is a time for mains. Mains के लिए जो लोग भी बिगिनर हैं, यानी नेक्स्ट ईयर अटेम्प्ट देने जा रहे हैं, या फिर जो लोगों ने प्रीलिम्स दिया हुआ है और इस साल मेंस देने जा रहे हैं, इस सेशन में हम लोग यही बात करने वाले हैं कि कैसे हम लोग इस पूरे Geography Optional के सिलेबस को अच्छे तरीके से विद इन थ्री मंथ हम प्रिपेयर कर लें। केवल प्रिपरेशन हमें कंसेप्ट्स की नहीं करनी है, हमें साथ-साथ जो आंसर राइटिंग है कैसे हम इसे इफेक्टिव तरीके से करें, किस तरीके से हम इसे वेल स्ट्रक्चर्ड मैनर में करें, और हमारी जो एक बेसिक राइटिंग प्रैक्टिस है कैसे वो एक एडवांस लेवल तक ले जाया जाए, ये हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। हमारा जो टारगेट होगा वो यही होगा कि कैसे हम 300 मार्क्स तक Geography में अचीव कर सकें। 300 मार्क्स तक अचीव करने के लिए जो प्लान होना चाहिए, जो पहले तो बिगिनर के बारे में बात कर लेते हैं। जो बिगिनर हैं उन लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Book list भी लिखी गई है, कौन-कौन सी बुक्स आपको परचेस करनी चाहिए, कौन सी आपको गो थ्रू करनी है। Full Syllabus का एक Playlist भी लगाया गया है कि आप बिगिनर हैं then you can start watching from video number one, then you can go up to 168 videos. इसके अलावा पेपर नंबर टू में मैप मेकिंग भी होती है, तो वहां से मैप मेकिंग की भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Playlist लगा दी गई है, you can go through again. अब उन लोगों के लिए बात कर लेते हैं जो लोग ऑलरेडी सिलेबस को गो थ्रू कर चुके हैं या जो 2024 में मेंस लिखने वाले हैं, क्या आखिर में स्ट्रैटेजी होनी चाहिए उन लोगों के। पहले हम लोग स्ट्रैटेजी डिस्कस कर लेते हैं। तो स्ट्रैटेजी के लिए देखिए क्लासेस हम लोग स्टार्ट करेंगे कल से, यानी ट्वेंटियथ जून से हम लोग क्लास स्टार्ट करेंगे। पहले जो दो दिन रहेंगे, फर्स्ट टू डेज, इस फर्स्ट टू डेज में हम लोग सबसे पहले देखेंगे सिलेबस क्या है, सिलेबस में किस किस एरिया से क्वेश्चन उठ रहे हैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़रूरी है कि आप आइडेंटिफाई करें कि कहां कहां से क्वेश्चन पिकअप किए जा रहे हैं। और इस दौरान में हम लोग जो भी पास्ट ईयर क्वेश्चंस हैं उन पास्ट ईयर क्वेश्चंस को भी देखेंगे। या आपके सेशन नंबर वन में ही हम लोग पूरी तरीके से कवर कर लेंगे। सेशन नंबर वन में फर्स्ट क्लास में ही हम लोग डिस्कस कर लेंगे कि किस एरिया से क्वेश्चन उठ रहे हैं, कौन से पास्ट ईयर क्वेश्चन से आ रहे हैं और कितना करंट बेस्ड हमें चीज़ों को लेकर के आना है। जो सेकेंड डे हम लोग क्लास करेंगे उस सेकेंड डे क्लास में पूरे सिलेबस का जो जिस्ट है, ये जिस्ट पूरा हम लोग डिस्कस करेंगे। इस जिस्ट से आपका जो पूरा एक सिलेबस है, जो आप लोगों ने पेपर वन पेपर टू में पूरे कंसेप्ट्स आप लोगों ने देखे होंगे, इस कंसेप्ट्स के हम लोगों को नाम नाम देखेंगे, जो आगे आने वाले टाइम में रिवीजन में काफी काम आने वाला है। तो first two days I would say we are going to discuss the whole syllabus of geography optional in entire way. एक एंटायर वे में हम पूरी चीजों को देखेंगे जिससे कि आपका एक कनेक्शन बन जाए और एटलीस्ट जो नाम है वो नाम आपको ध्यान हो जाए कि कौन-कौन से नाम Geography Optional में हमें देखने को आगे मिलेंगे।
सेशन नंबर थ्री से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं geography optional past year question and writing answer writing session के दौरान में। यहां पर हम लोग ट्वेंटियथ से स्टार्ट करेंगे और हम लोग स्टार्ट करेंगे सबसे पहले human geography, that is perspective in human geography and models and theories. यहां से हम लोग शुरू करेंगे। क्लास का पैटर्न क्या होने वाला है? क्लास का पैटर्न होगा ये कि हम लोग जो भी कंसेप्ट्स हैं इन कंसेप्ट्स को रिविजनरी मैनर में, यानी थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करके हम लोग डिस्कस करेंगे। आप अपने जो भी नोट्स रहेंगे उसको एक बार नोट्स रिवीजन करके बैठेंगे और उसके बाद से हम लोग जो कंसेप्ट्स रहेंगे उनको हम लोग बेसिक से स्टार्ट करेंगे और फिर एडवांस लेवल तक ले जाने की कोशिश करेंगे। कंसेप्ट्स के साथ साथ इससे रिलेटेड जो भी पास्ट ईयर क्वेश्चन आए हुए होंगे उन पास्ट ईयर क्वेश्चन को भी हम लोग साथ ही साथ में डिस्कस करते रहेंगे। बेसिकली हम लोग पास्ट ईयर क्वेश्चन के ही बेसिस पर जो कंसेप्ट्स है उसको रिवाइज करेंगे एंड ये भी देखेंगे कि how to apply those concepts in the question. और वो हम लोगों को क्वेश्चन के दौरान ही देखने को मिलेगा कि कोई एक क्वेश्चन रहेगा उसमें कैसे हम अलग-अलग मॉडल यूज कर रहे हैं, कैसे हम रोस्टो का मॉडल यूज कर रहे हैं, कैसे हम वेबर के मॉडल की यूज कर रहे हैं या क्रिस्टॉलर के मॉडल को यूज कर रहे हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। और ये क्वेश्चन को आपको जज करना रहेगा। जब आप क्वेश्चन रीड करेंगे देन यू वुड थिंक कि आखिर में कौन से मॉडल यहां पर फिट बैठ रहे हैं, किस मॉडल के जरिए हम आंसर को आगे बढ़ा सकते हैं, स्ट्रक्चर कर सकते हैं। सिमिलरली इसी तरीके से Geography के बाकी जितनी भी चीजें हैं वो सिलेबस हम लोग वन बाय वन करके गो थ्रू कर लेंगे। यहां पर हम लोग सबसे पहले ह्यूमन Geography पेपर नंबर वन से स्टार्ट करेंगे and then we will go on to the paper one का जो फिजिकल वाला पार्ट है उसको एंड देन पेपर टू, इस तरीके से हम लोग कर लेंगे। पेपर वन में मैक्सिमम चीजें आपकी वैसे तो स्टैटिक ही होने वाली हैं, यहाँ पर ज़्यादा कुछ खास डायनामिक नहीं है, एक आध दो चीज़ें होंगी देन वो भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। लेकिन मेनली आपको जो डायनामिज्म है, जो कंटेम्प्रेरी नेचर है, ये आपको देखने को मिलेगा पेपर नंबर टू में। तो पेपर नंबर टू ये हम लोग पेपर नंबर वन के जो कंसेप्ट हैं उनको तो अप्लाई करेंगे ही करेंगे, प्लस साथ ही साथ में जो भी यहाँ पर करंट इवेंट्स वगैरह हैं उनको भी साथ में इंटीग्रेट करते चलेंगे एंड ऑब्वियसली अगेन फिर से पास्ट ईयर क्वेश्चन के बेसिस पर ही हम लोग इसे करेंगे। ये सीरीज आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इससे आपका जो पूरा सिलेबस है वो तो एक इफेक्टिव मैनर में रिवाइज होगा ही होगा, प्लस साथ ही साथ में आपको क्वेश्चन कैसे लिखना है, कैसे अटेम्प्ट करना है, ये आइडिया भी लगते रहेगा। और अगर आप थोड़ा सा डेडिकेटेड मैनर में करेंगे देन बहुत अच्छी प्रिपरेशन आपकी हो जाएगी with respect to the answer writing, या किसी को अगर आंसर राइटिंग से थोड़ा भी अगर डर लगता होगा तो ये आपके लिए काफ़ी आसान कर देगा। इस कोर्स को एक्सेस करने के लिए आप मेंबरशिप ले सकते हैं। दो तरीके की मेंबरशिप है, एक है जहां पर 299 की मेंबरशिप लेकर के you can access the videos. हालांकि लाइव वीडियोस जो रहेंगी वो हम लोग मोस्ट प्रोबेबली, आप टाइमिंग बता सकते हैं, मोस्ट प्रोबेबली हम लोग 8:30 से किया जाए, साढ़े आठ नौ बजे से इसको किया जाए। आप एक बार इसको जरा सा जो टाइमिंग है वो आप लोग भी बता सकते हैं टेलीग्राम चैनल पे कि क्या टाइमिंग यूज़ कर सकते हैं, और यू कैन कमेंट बिलो क्या टाइमिंग हम लोग यूज़ कर सकते हैं लाइव क्लासेस के लिए। आप कंसेंसस रखिएगा कि सबके लिए एक, अ, कन्वीनियंट रहे, एक टाइम पीरियड ऐसा रहे। लाइव क्लासेस जो रहेंगे that would be completely free. After the live class if you want to access the videos then you can take membership. ये यूट्यूब मेंबरशिप है, यूट्यूब के नीचे ज्वाइन बटन आ रहा होगा, उस ज्वाइन बटन को क्लिक करके you can take the membership. ये मंथली मेंबरशिप होती है। दूसरी चीज, जो ये मंथली मेंबरशिप होती है ये कंप्लीटली यूट्यूब के द्वारा मैनेज की जाती है, इसमें हम लोगों का क्रिएटर का कोई भी एक्सेस नहीं होता है। तो अगर कोई भी issue related with the payment होती है then you can directly reach to the Google. आप गूगल यूट्यूब को रीच करिएगा वहां से। हालांकि ज़्यादा पेमेंट फेलियर ऐसा होती नहीं है, लेकिन पुराने जो भी, अ, मतलब पेमेंट्स वगैरह हुए थे तो उसमें कुछ लोगों को इशू आया था, तो उसमें ये, अ, जो प्रॉब्लम है वो आप लोगों को शेयर कर दी जा रही है। Second thing, uh, if you want to access the material and the short note, this is going to be the key changer. ये की चेंजर है शॉर्ट नोट, इससे आपका रिवीजन काफी इफेक्टिव मैनर में हो जाता है। तो शॉर्ट नोट को अगर एक्सेस करना है, विद मटेरियल एक्सेस करना है, विद ऑल द जितने भी आपको कंटेंट वगैरह वो सारे एक्सेस करना है, you can take the membership of 7099 per month. Again join button click, click करके आप चीज़ों को एक्सेस कर सकते हैं। इन इन मेंबरशिप को लेने के बाद में जो पुरानी वीडियोस भी हैं वो भी एक्सेसिबल हो जाती हैं, तो आपको ऐसा नहीं है। And this is the highest membership, ये हाईएस्ट मेंबरशिप है, तो इससे नीचे की जितनी भी मेंबरशिप्स हैं वो ऑटोमेटिकली आपको एक्सेसिबल हो जाती हैं। ये तो हो गया जहां पर आप अपने पूरे सिलेबस को किस तरीके से इफेक्टिव मैनर में कवर करेंगे और साथ में पास्ट ईयर क्वेश्चन को किस तरीके से हमें देखना है, ये हो गया। इसके अलावा टेस्ट सीरीज भी आप कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज से आपको फायदा क्या होता है वो मैं आपको पहले बता देता हूं। टेस्ट सीरीज से दो चीजें देखनी होती हैं। जब भी आपको पेपर देना है, अल्टीमेटली जब पेपर देना होता है तो यहां पर दो बातें होती हैं। एक होता है कि जो आप आंसर्स लिख रहे हैं ये आंसर्स आपके क्वालिटी आंसर होना चाहिए, लेकिन ये क्वालिटी आंसर ऐसा नहीं है कि अनलिमिटेड टाइम आपको मिल रहा है। ऑब्वियसली आपके पास में एक लिमिटेड टाइम होती है, तो जो लिमिटेड टाइम होती है इस लिमिटेड टाइम को प्रैक्टिस करने के लिए टेस्ट सीरीज काम में आती है। टेस्ट सीरीज से आपको दो चीजें, एक तो आपको एक इवेल्युएशन मिलता है कि आखिर में कहां पर गलतियां हो रही हैं, क्योंकि वन टू वन यहां पर फीडबैक दिया जाता है जिससे आपको आंसर कहां पर क्या गड़बड़ियां हो रही हैं, क्या हमें और कहां पर इंप्रूवमेंट करना है वो पता लगता रहता है। और दूसरी चीज, यहां से आप अपना एक टाइम मैनेजमेंट भी बनाते हैं कि कैसे मुझे चीजों को करना है। टाइम मैनेजमेंट के लिए भी कुछ इनपुट्स हमारी तरफ से आपको दिए जाते हैं।
यहाँ पर अगेन दो मॉड्यूल है। वन मॉड्यूल जहाँ पर आप without model answer you will access by the fee of 499 और दूसरा है 1500 जिसमें आपको मॉडल आंसर्स वगैरह भी मिल जाते हैं। थोड़ी सी इस बार टेस्ट सीरीज के शेड्यूल में चेंजेस हैं। इस बार के टेस्ट सीरीज में चूंकि टाइम काफ़ी कम है तो इस वजह से क्लब किया गया है। पहला जो टेस्ट है 29 जून को है और ये 29 जून को पहला जो पेपर होगा पर्सपेक्टिव इन ह्यूमन Geography और मॉडल्स एंड थ्योरीज को लेकर के है। Paper number two settlement, population and economic geography etcetera etcetera. ये शेड्यूल भी आपको दे दी गई है, you can again download it from Telegram. अब देखिए एक चीज़ यहाँ पर है कि आपको इफेक्टिवली रिवीजन के साथ साथ टेस्ट सीरीज करने के लिए दोनों ही प्रोग्राम को सिंक में रखा गया है कि आप 28 जून तक अगर दोनों टॉपिक्स को रिवाइज कर लेते हैं then you can attempt the test on twenty of June. Similarly इसी तरीके से बाकी के सारे सिलेबस भी हैं जिसको आप वन बाई वन करके डिस्कस, वन बाई वन करके आप अपनी सारी चीज़ों को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो I think जो भी आपके इश्यूज हैं, जो भी आपकी चीज़ें हैं, वो आपको यहाँ पर क्लैरिफाई हो गए होंगे। एक चीज़ और, जिन लोगों ने पुरानी टेस्ट सीरीज लेकर के रखी हुई है और जिन लोगों ने डिस्कशन अटेंड नहीं किया था या उन लोगों को डिस्कशन अवेलेबल नहीं हो पाई है किसी कारणवश, वो सारे भी अभी भी वैलिड है और जो डिस्कशंस वगैरह होंगे वो सारे डिस्कशन भी हम लोग वन बाय वन करके अच्छी मतलब अरेंज करते रहेंगे और अगेन सेम इसी पैटर्न पर ही हम लोग करेंगे। तो जो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को जैसे पेपर होगा perspective in human geography and models and theories का, तो दोनों ही बैच को क्लब कर दिया जाएगा। जो पुराना बैच है और साथ में जो नया बैच होगा दोनों को क्लब करके we will take the session on test series का डिस्कशन हम लोग फिर कर लिया करेंगे। तो जो पुराने लोग हैं उनको ऐसा नहीं है कि वापस से री इनरोल करने की ज़रूरत है, ऐसा कुछ नहीं है। Your money is very important. तो इस वजह से जो पुराने लोग हैं उनको किसी तरीके का नुकसान नहीं है, उनको यहाँ पर मर्ज कर दिया जाएगा। तो जो भी पुराने डिस्कशंस होंगे या जो डिस्कशन नहीं हो पाए उनको प्लस साथ में दोनों को एक साथ क्लब करके चीज़ों को कर लिया जाएगा, ताकि आपकी प्रिपरेशन मेन चीज़ है, प्रिपरेशन अच्छी होनी चाहिए, डजेंट मैटर कि आप किस थ्रू होकर के गुजर रहे हैं। दूसरी चीज़, किसी तरीके का आपके साथ में नुकसान नहीं होना चाहिए। एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी जो यहाँ पर मेन है वो है कि इस टाइम को काफ़ी अच्छे से आप यूटिलाइज करिएगा, क्योंकि जब टाइम निकल जाता है बाद में समझ में आता है कि यार अच्छे से कर सकते थे लेकिन शायद नहीं किए, और ये लगभग कई लोगों की हर साल की प्रॉब्लम हो जाती है। तो मैं यही सजेस्ट करूंगा कि इस बार थोड़ा सा सिंसियरली चीज़ों को करिए, सिंसियरली क्लासेस को अटेंड करिए और जो भी डाउट रहे वो डाउट को सिंसियरली पूछिए और जो आंसर्स रहे उनको आप अटेम्प्ट करिए। डजेंट मैटर कि छोटे से छोटा क्वेश्चन, अगर एक पैलियोमैग्नेटिज्म का भी क्वेश्चन है और अगर आपको दिया गया है तो आप इस चीज को अटेम्प्ट करिए। आप इसमें नए तरीके ढूंढिए कि आखिर में किस तरीके से मैं नए क्वेश्चंस को अटेंड कर सकता हूं।
ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और, केवल और केवल optional से आपका काम नहीं चलेगा, आपको optional के साथ साथ अपना gs भी फोकस करना है और साथ में जो भी करंट अफेयर्स वगैरह हैं उनको भी आपको देखना होगा। तो ये सारी चीज़ें भी आपको करनी है। इसके लिए सेपरेटली हम लोग एक अलग से सेशन लेकर के आएंगे और कैसे gs को प्रिपेयर किया जाए, कैसे करंट अफेयर्स को प्रिपेयर किया जाए, इन सारी चीज़ों को भी अलग से एक सेशन के दौरान में डिस्कस कर लेंगे। So if you have any query और have any doubt then you can call और WhatsApp ऑन these numbers, या फिर आप ईमेल कर सकते हैं या फिर आप वेबसाइट पर विजिट भी कर सकते हैं। जो लोग भी टेस्ट सीरीज या फिर कोर्सेज में इनरोल करना चाहते हैं, इन केस अगर वेबसाइट एक्सेसिबल नहीं हो पाती है तो आप सिंपली या तो WhatsApp कर दीजिए या फिर आप टेलीग्राम कर दीजिए या फिर आप एक ईमेल कर दीजिए। आपको जो भी यहाँ पर क्वेरी होगी उसको आपको सॉर्ट आउट करने की पूरी कोशिश की जाएगी। सो दैट इज ऑल। मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में कल से, और अपनी जो डिस्कशन है सेशन नंबर वन जहां पर हम सारी चीज़ों को एक बार गो थ्रू कर लेंगे, एंड सेशन नंबर टू जिसमें हम कंसेप्ट्स को एक बार गो थ्रू कर लेंगे। तो यहां से शुरू करते हैं और फिर इसके बाद से वन बाय वन करके डिस्कशन करना शुरू करते हैं। So best of luck to all of you. और फिर सभी लोग जरा एक बार वापस से एक नए जील, एक नए डेडिकेशन और एक नए एनर्जी के साथ में प्रिपरेशन में लग जाते हैं।